हो गया नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका और एक सेशन में। So guys, sure shot 10 marks for sure आपको ये लेक्चर्स देखने हैं। अराउंड 20 मिनट्स में मैं करूंगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कवर। आज मैं करवा रहा हूं वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटीज में से बॉन्ड रिफंडिंग, जो कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स ऑप्शन में छोड़ देते हैं, but it is very very important. And मैं आपको करवाने वाला हूं इसको बहुत ही सिंपलिस्टिक वे में। All you have to do is stay connected till the end. Alright, चलो अब ऐसे ही और बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में आ सकते हैं। कमेंट में आप मुझे जरूर बताना कि you specifically want any topic और a concept, let me know. Plus मैं साथ में करवाऊंगा इधर ही एक प्रैक्टिकल सम, बट ये सब आपको कब मिलेगा? जब आप सब्सक्राइब रहेंगे। So guys please click on the bell icon so that paper 2, paper 6, IBS related और भी ऐसे बहुत सारे फाइनेंस रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स के लिए कनेक्टेड रहिए, and that will really be helpful to you guys. Alright, so चलो स्टार्ट करते हैं। ऑन that note, अब इससे रिलेटेड जो आपको नोट्स है वो आपको मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएंगे। नीचे कमेंट बॉक्स में मैं पिन कर रहा हूं मेरा Telegram channel, just go there and download the notes from there. 20 minutes में ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं। सो ये प्लेलिस्ट तुम लोग प्लीज यूज कर लेना, will be very helpful. So अभी चालू कर रहे हैं अपन लोग बॉन्ड रिफंडिंग, ठीक है। ये नोट्स जैसा मैंने बोला ये सब आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा and smoothly you will be able to manage it. तो बॉन्ड रिफंडिंग का कॉन्सेप्ट होता क्या है? सो, समझो मैंने, मैं एक कंपनी हूं, एक्स वाई जेड कंपनी, जिसने बॉन्ड्स इशू किया है और मैंने ये बॉन्ड्स इशू किया है 15% रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से, जो अभी मार्केट में रेट चल रहा है। आज ये, मैंने ये बॉन्ड इशू किया है 30 इयर्स के लिए। अब 5 साल बाद इंटरेस्ट रेट और मार्केट का सिनारियो कुछ ऐसा होता है कि आज की तारीख में इंटरेस्ट रेट हो गए हैं 11%। तो मैंने 5 साल पहले जो बॉन्ड इशू किए थे 15% पे किए थे, आज उन बॉन्ड्स का रेट हो गया है 11%। तो सीधी सी बात है, मेरे को लगेगा कि अरे यार मैं 4% एक्स्ट्रा बॉन्ड का ऊपर इंटरेस्ट क्यों दूं। तो ऐसे सिचुएशन में I will try to recall the bond और मैं नया बॉन्ड इशू कर दूंगा, उन्हीं को इशू कर दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट मैं नया बॉन्ड इशू करूंगा 11% के हिसाब से। बट जो इन्वेस्टर है वो बोलेगा अरे भाई हमको तो 15% मिलना चाहिए था, हमको क्यों 11%। तो इसके लिए अग्रीमेंट पे पहले से ही हम लोग को एक क्लॉज डालना पड़ेगा दैट बॉन्ड रिफंडिंग या calling of bond is allowed. But अगर वो मैं चाहता हूं, मैं एज अ कंपनी, ये तो मेरा पर्सनल इंटरेस्ट हुआ कि जैसे इंटरेस्ट रेट कम हुआ मैं बॉन्ड को रिकॉल कर दूंगा, वो एक क्लॉज डालेगा सामने इन्वेस्टर that अगर आपको रिकॉल करना है तो आपको कुछ कॉल प्रीमियम पे करना पड़ेगा। मतलब अगर 1000 रुपीस का वो बॉन्ड का रिडीमेबल वैल्यू था, आपको मुझे आज 1140 पे करना पड़ेगा। जी हाँ, तो 140 रुपीस जो एक्स्ट्रा आप पे कर रहे हैं that is called as call premium. तो एज अ कंपनी आपको कॉल प्रीमियम पे करना पड़ रहा है, ये आपका कॉस्ट है।
बट सामने आपका इंटरेस्ट 4% पर एनम सेव हो रहा है, ये आपका सेविंग है। बस यही कॉस्ट बेस्ड बेनिफिट एनालिसिस के थ्रू अपन लोग पता चलेंगे कि बॉन्ड रिफंडिंग करना चाहिए या नहीं। गॉट इट गाइस? तो आप लोगों को एक शॉर्ट में समझ में आ गया कॉन्सेप्ट क्या है। अब देखो, द कूपन और interest changes in regular intervals, and अगर अपने को हायर से अब लोअर वाले पे जाना है, then what will I do? Correct, I will use the concept of bond refunding, जहां पे मैं कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करूंगा। अब कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस में क्या होता है, तो मैं देखूंगा कि भाई मेरे कितने कॉस्ट एक्स्ट्रा लग रही है बॉन्ड रिफंडिंग की वजह से। सो मेरा कॉल प्रीमियम एक्स्ट्रा जा रहा है, बराबर है ना। इन्वेस्टर भी शाना है, वो बोलेगा कि भाई ठीक है, तुमको इंटरेस्ट कम करवाना है, हमको कॉल प्रीमियम दे दो। नया इशू जो है उससे रिलेटेड फ्लोटेशन कॉस्ट मेरा एक्स्ट्रा लग सकता है, बट हो सकता है कुछ टैक्स रिलेटेड और कॉस्ट लग जाए। सामने बेनिफिट भी हो सकता है, स्पेशली सेविंग्स ऑफ इंटरेस्ट का कुछ और टैक्स बेनिफिट भी हो सकता है। बस ये सबको एज अ चार्टर्ड अपने को एनालाइज करना है एंड डिसीजन देना है अपने क्लाइंट को whether the net benefit is positive और नेगेटिव, एंड उस हिसाब से ही विल एक्सेप्ट और रिजेक्ट द प्रोजेक्ट। सो अब इसको समझने के लिए अपन लोग लेने वाले हैं एक आईसीएआई का क्वेश्चन। वैसे आईसीएआई ने खाली एक ही क्वेश्चन दिया है बॉन्ड रिफंडिंग के ऊपर, सो चांसेस है कि यही आ जाए। वैसे ये आए या दुनिया का कोई भी क्वेश्चन आए, मैं आप लोगों को बॉन्ड रिफंडिंग का जो फॉर्मेट बना के देने वाला हूं ना, उसमें आप कोई भी क्वेश्चन, मतलब मेरे पास तो एकदम हाई से हाई लेवल के क्वेश्चंस है, बट आप बोलेंगे नहीं सर हमको तो खाली मॉड्यूल करके जाना है, तो ये मॉड्यूल का क्वेश्चन आप लोगों के लिए अब मैं सॉल्व करने वाला हूं in my format, in the way ICAI wants it with the perfect solution. तो अगर आप लोगों के पास ऑप्टिमाइज्ड है, देन इन दैट केस आप ऑप्टिमाइज्ड का क्वेश्चन नंबर 25 ओपन कर सकते हैं, एंड अगर आप लोगों के पास मॉड्यूल है देन मॉड्यूल का क्वेश्चन नंबर 25 ओपन कर सकते हैं। दोनों में बॉन्ड रिफंडिंग का ही क्वेश्चन है, फटाफट इसको सॉल्व कर लेंगे, but obviously you will need a proper way of solving it. कैसे इसको सॉल्व करना है वो मैंने यहां पे बताया है। ये नोट्स आप लोगों को प्लीज Telegram से ही लेना पड़ेगा या फिर आपको मैजिक बुक से मिल जाएगा। अब मैजिक बुक अगर आपके पास है वेल एंड गुड, नहीं है मेरा personal suggestion purchase it right away. Exam के 1.5 डेज के टाइम पे क्या थ्योरी पढ़ना है, क्या फॉर्मूलाज याद है कि नहीं, सारा एक साथ है कि नहीं, मास्टर सम्स कौन सा करना है, वो सब आपको अगर एक ही बुक में मिल रहा है, I think this is what you are looking for, right? So please definitely have it. If not, ये नोट्स तो एटलीस्ट आपको Telegram पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल ही जाएगा, so download it from there immediately. अब आ जाओ इस आईसीएआई के क्वेश्चन के ऊपर। सो आईसीएआई का, अ, ये वाला तो आप लोग सब लोग के पास मॉड्यूल का क्वेश्चन तो सबके पास रहेगा ही रहेगा, सो फिर बाद में किसी को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। On that note guys, we are starting with the concept of bond refunding. अब जैसा मैंने यहाँ पे आप लोगों को बोला था कि कुछ कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करते हैं अपन एंड फिर डिसाइड करते हैं whether we have to go ahead with this और नॉट। तो चलो आओ, let's try and understand with each one of you क्या एग्जैक्टली होने वाला है इस कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस में। सो गाइस, हाँ, एज डिस्कस्ड विद यू, अपन क्या करने वाले हैं, अपन करने वाले हैं कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। तो चलो मैं इसको इमीडिएटली एक बार कॉपी कर लेता हूं and here we go. So मेरे कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस में मेरा पहला चीज है कॉस्ट, क्या आएगा इस कॉस्ट में, और फिर मेरा दूसरा चीज है बेनिफिट, तो क्या आएगा इस बेनिफिट में। जो मेरा कॉस्ट वाला पार्ट है, जो मेरा कॉस्ट वाला पार्ट है उसमें दो तरह के कॉस्ट होंगे। एक होगा कैश इनफ्लो जो वन टाइम है, मतलब एक बार मेरा वो कैश आउटफ्लो हुआ, कॉस्ट है ना तो आउटफ्लो, आउटफ्लो हुआ, एक बार ये पूरा का पूरा कैश आउटफ्लो हो जाएगा। कैसे होगा, क्या होगा, वो सम के थ्रू सब समझेगा। फिलहाल खाली मेरे को एक बार ये बना लेने दो पूरा सिस्टम। दूसरा है रिकरिंग कैश आउटफ्लो। तो अगर मेरा जो ओल्ड बॉन्ड है उसको अभी और 10 साल बाकी है तो 10 साल तक ये कैश आउटफ्लो हो सकता है। सर ऐसा क्या होगा बताएंगे, सब बताएंगे आपको, you don't have to worry at all. फिर बाद में दूसरा है मेरा बेनिफिट, कॉस्ट के सामने दूसरा है मेरा बेनिफिट। बेनिफिट क्या होगा मेरा, वन टाइम कैश इनफ्लो, कुछ ना कुछ मेरे को एक ऐसा वन टाइम कैश बेनिफिट मिल जाएगा ना, बता नहीं सकता। और कुछ बेनिफिट मेरे को जैसे इंटरेस्ट है उसका मेरे को रिकरिंग कैश इनफ्लो का बेनिफिट मिलते जाएगा। तो आपका जो पूरा का पूरा आंसर है ना, बस ये चार दीवारी के अंदर है, दैट्स इट. जी हाँ, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा इस इजी वे में अपन लोग एक बॉन्ड रिफंडिंग के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आइए आने वाले 5 मिनट में we will try to get that done. ABC Limited has rupees 300 million 12% bonds outstanding with 6 years remaining to maturity. ये ओल्ड बॉन्ड की कहानी चल रही है। Since interest rates are falling, ABC Limited is contemplating of refunding these bonds with a new 300 million issue of 6-year bonds carrying coupon rate of 10%. आप लोग ने देखा क्यों मैं रिफंड कर रहा हूं, क्योंकि ये 12% से अब हो रहा है 10%।
Issue cost of the new bond is 6 million and the call premium is 4%. 9 million being the unamortized portion of issue cost of old bonds can be written off no sooner the old bonds are called off. इसका मतलब समझाऊंगा। मार्जिनल टैक्स रेट दिया है 30%, आपको बताना है बॉन्ड रिफंड करे या नहीं, and that frankly speaking is dependent on only one thing and that is cost benefit analysis. आइए फटाफट इस कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस को करते हैं start. So here I am, ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है पता है क्या? आपको ओल्ड बॉन्ड्स का सारा इंफो लिख देना है और फिर साथ ही में अपने को इधर ही न्यू बॉन्ड्स का भी सारा इंफो लिख देना है, so that when we start with this format things are easy. अब ओल्ड बॉन्ड्स के लिए क्या क्या इंफो दिया है? 300 मिलियन का ये बॉन्ड्स है, सो इसका पहले वैल्यू दिया है कितना, 300 मिलियन। ओके, उसके बाद उसका इंटरेस्ट दिया है सर 12%। नए वाले बॉन्ड का वैल्यू कितना है, 300 मिलियन, तो ये तो चलो पूरा सेम टू सेम ही है। इसका इंटरेस्ट कितना है सर, इसका इंटरेस्ट है 10%। अगर आप लोग ने नोट किया होगा तो इन्होंने बोला है कॉल प्रीमियम आपको देना पड़ेगा, which is obvious, and that is 300 million के ऊपर 4% विच इज 12 मिलियन, इधर का इधर ही कैलकुलेट हो गया। ओके, उसके बाद में वो लोग ने क्या बोला है, 6 इयर्स रिमेनिंग, तो अभी टाइम टू मैच्योरिटी कितना है, 6 इयर्स। सो ये एक जनरल पॉइंट है मेरा, सो इधर मैं लिख देता हूं टाइम टू मैच्योरिटी, ओल्ड हो या न्यू दोनों का 6 इयर्स पेंडिंग है। ओके, और क्या इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, let's see. Carrying 10% interest done, issue cost of the new bond will be 6 million and call premium. तो कॉल प्रीमियम का तो अपन लोग ने लिख लिया। इधर जो नया बॉन्ड है उसका इशू कॉस्ट बोला है 6 मिलियन, इसका इशू कॉस्ट बोला है 6 मिलियन, तो ये अपन लोग ने लिख लिया है 6 million. Okay, then 9 million being the unamortized portion. Unamortized portion किसका होगा, ऑब्वियस सी बात है ओल्ड बॉन्ड का होगा। सो अनअमोर्टाइज्ड ये कितना बाकी है, ये क्या है पता है क्या, ये पुराने बॉन्ड का फ्लोटेशन कॉस्ट जैसा है, ये पुराने बॉन्ड का फ्लोटेशन कॉस्ट है and that is 9 million. Okay, उसके बाद लास्ट इंफॉर्मेशन दिया हुआ है marginal tax rate is 30%, marginal tax rate is 30%। So ये टाइम टू मैच्योरिटी एक कॉमन पॉइंट है, तो मैंने सोचा चलो इसको अलग से अपन लोग ले लेते हैं। सो 9 टाइम टू मैच्योरिटी है मेरा 6 इयर्स एंड दूसरी जो मेरी एस्पेक्ट है वो है, दूसरा जो मेरा एस्पेक्ट है वो है टैक्स रेट। टैक्स रेट है मेरा 30%। समझ में आ गया आपको? सो ये मैंने एक छोटा सा समरी यहाँ पे बना लिया है। अब मोस्टली जो भी क्वेश्चन आएगा वो ऐसा ही कुछ आएगा। अब इसको धीरे धीरे अपन को डिकोड करना है। कैसे? सबसे पहले क्या बोला है, वन टाइम कैश आउटफ्लो अपने को आइडेंटिफाई करना है। सो चलो आओ देखते हैं वन टाइम कैश आउटफ्लो में क्या आएगा। मुझे बहुत क्लियरली दिख रहे हैं दो वन टाइम कैश आउटफ्लोज बहुत क्लियरली दिख रहे हैं। एक मुझे दिख रहा है जो वन टाइम कैश आउटफ्लोज है उसको मैं येलो में हाईलाइट कर रहा हूं। एक दिख रहा है कॉल प्रीमियम। कहना है इसे कॉल प्रीमियम तो एक झटके में चले जाएगा। जो मेरा ओल्ड बॉन्ड वाला है वो बोलेगा चलो भाई मेरे को इमीडिएटली मेरा रिफंड का पैसा चाहिए, एक्स्ट्रा प्रीमियम चाहिए, तो वो हो गया 12 मिलियन। दूसरा इधर मेरे को दिख रहा है इशू कॉस्ट। जो न्यू बॉन्ड है ना बेटा उसको इशू कॉस्ट इंकर होगा 6 मिलियन। तो जैसे ही आप न्यू बॉन्ड इशू करोगे आपको 6 मिलियन देना ही पड़ेगा इशू कॉस्ट। ये आपका दोनों कॉस्ट इधर लग जाएगा। तो पहला है मेरा रिलेटेड टू कॉल प्रीमियम। अब एक बेसिक चीज हमेशा ध्यान रखना, अगर आप कोई भी दुनिया में खर्चा कर रहे हो then in that case always उसका आपको टैक्स बेनिफिट मिलेगा। So 1 minus T, so 12 into 1 minus 0.7 equal to 8.4 million net आपके जेब से गया, नेट ऑफ टैक्स ये आपके जेब से गया आज का आज ही। पर जैसे ही आपने 12 मिलियन डेबिट किया आपको उसका टैक्स बेनिफिट मिल गया 30% का 3.6, बचा कितना नेट आपके जेब से गया 8.4। समझे? सेकेंड पॉइंट मैं इधर आपको फटाफट बता देता हूं, इशू कॉस्ट। अब ये इशू कॉस्ट भी है मेरा कितना सर? इशू कॉस्ट है मेरा 6 मिलियन। अब आपको इमीडिएटली लगेगा सर ये इशू कॉस्ट के ऊपर भी तो टैक्स बेनिफिट आएगा। Now let me tell you, as per income tax act issue cost का tax benefit is amortised over the period of the bond. तो पीरियड ऑफ द बॉन्ड कितना है? कितना है period of the bond? 6 years. Time to maturity देखो उधर लिखा ना 6 इयर्स। सो अगर 6 साल बचा है तो ये इशू कॉस्ट का टैक्स बेनिफिट मिलेगा, टेंशन मत लेना, but over a period of 6 years. So इधर अपन लोग लिख लेते हैं कि ये 6 मिलियन अभी गया, बट इसका टैक्स बेनिफिट मिलेगा, टैक्स बेनिफिट ओवर 6 इयर्स। ठीक है, तो इसका इंपैक्ट आएगा, डोंट वरी। कहां पे आएगा? अगर आप लोग ने नोट किया होगा तो मैंने इधर एक चीज लिखी है, क्या? रिकरिंग कैश इनफ्लो। सो इसका जो टैक्स बेनिफिट है, ये जो इशू कॉस्ट है उसका जो टैक्स बेनिफिट है ना, वो मेरे को as a recurring cash inflow के टाइम पे मैं ले लूंगा कि भाई ये जो मेरा 6 मिलियन गया है डिवाइड बाय 6 इयर्स, मतलब 1 मिलियन में हर साल पीएनएल में डेबिट कर सकता हूं, 1 मिलियन में हर साल पीएनएल में डेबिट कर सकता हूं। जैसे ही मैं पीएनएल में 1 मिलियन डेबिट करूंगा 30% का टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा, मतलब 1 मिलियन इंटू पॉइंट थ्री, तो पॉइंट थ्री मिलियन का मुझे टैक्स बेनिफिट आने वाले 6 साल तक मिलेगा, which is a part of recurring cash flow.
आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं, तभी आएंगे वापस से देख लेंगे। सो इन शॉर्ट मेरा वन टाइम कैश आउटफ्लो आ गया है and that is guys 14.4 million, and that is guys 14.4 million. I hope clear. So पहला मेरा जो पड़ाव है वो क्लियर हो गया है, डन है, डन है। अब आ जाते हैं अपन लोग किसके ऊपर, कोई भी चीज के ऊपर आ सकते हैं, वन टाइम कैश, अ, इनफ्लो के ऊपर आ जाते हैं या फिर रिकरिंग कैश इनफ्लोज है। चलो मैं रिकरिंग कैश इनफ्लोज ले लेता हूं, आई टेल यू वाई, क्योंकि वन टाइम कैश आउटफ्लो में एक ये 6 मिलियन है जो अब मुझे इंपैक्ट देगा मेरे, अ, ये जो टैक्स बेनिफिट है ना वो मेरे को over a period of 6 years recurring cash inflow के फॉर्म में मिलने वाला है। तो मेरी इच्छा है कि मैं इसको अभी का अभी तुम लोग के दिमाग में फ्रेश है तो करवा दूं। सो आ जाओ मैं कर लेता हूं one time cash, uh, sorry recurring cash inflow. बाकी अपन लोग अलग से भी कर सकते हैं गाइस, उसमें कोई, कोई हर्जा नहीं है। सो ये मैं अलग से भी कर सकता हूं। रिकरिंग कैश इनफ्लो में याद रखना ये इशू कॉस्ट वाला पॉइंट आएगा, ठीक है। ये चाहिए तो अपन इधर अभी का भी लिख लिया। सो क्या है ये इशू कॉस्ट वाला पॉइंट? अपन बोल रहे हैं बॉस 6 मिलियन जो है वो over a period of 6 years PNL में डेबिट होगा, और जैसे ही वो डेबिट होगा उसका जो टैक्स रेट है, इसका जो टैक्स रेट है उसका मेरे को बेनिफिट मिल जाएगा। सो इधर मेरा 6 डिवाइड बाय 6 1 इंटू पॉइंट थ्री, पॉइंट थ्री मिलियन मेरे को इधर लिख के मिल जाएगा इशू कॉस्ट। और क्या हो रहा है मेरा कैश इनफ्लो, बोलो बोलो, टेल टेल गाइस, कोई बोल सकता है क्या और कैश इनफ्लो क्या क्या हो रहा है? मैं आपको बताता हूं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट कैश इनफ्लो जिसकी वजह से मैंने ये डिसीजन लिया है, and that is interest saving. अरे बाबा भूल गए क्या? हाँ सर, इंटरेस्ट ऑन सेविंग भी तो आएगा। कितना इंटरेस्ट के ऊपर मैं सेव कर रहा हूं? 2%। पहले 12% था, अब 10% हो गया है, तो 2% I am saving on 300 million which is equal to, which is equal to 6 million. अब याद रखना, जैसे यहां पे आपने टैक्स को खर्चा कर रहे हो तो आप टैक्स बेनिफिट ले रहे हो, तो यहां पे अगर आपको कुछ इंटरेस्ट मिल रहा है इनफ्लो तो उसमें से टैक्स माइनस भी हो जाएगा। सो आपके पास नेट बचेगा 4.2 मिलियन। इसको आप 6 इंटू 1 माइनस टी करके भी कर सकते हो, will give you the same answer. समझे everybody? So this is your recurring cash inflow. Recurring का मतलब एवरी ईयर, ये आपको हर साल ये टैक्स बेनिफिट मिलने वाला है, हर साल ये इंटरेस्ट का सेविंग होगा, वरना हर साल 12% जाता, अब हर साल 10% ही जाएगा, तो हर साल 2% बच रहा है। नेट नेट मेरा 4.5 मिलियन, नेट नेट मेरा 4.5 million is what I am saving. But अब आपको मैं बता दूं इसमें कि ये तो पर एनम हुआ, ठीक है। ये जो मेरा रिकरिंग कैश इनफ्लो है 4.5 मिलियन का, To give you perspective, ये जो 4.5 मिलियन का मेरा इनफ्लो हुआ है ये तो पर एनम हुआ है ना, इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा present value annuity factor with 7%। अब कॉस्ट ऑफ कैपिटल 7% तो है ना, क्वेश्चन में कहीं दिया हुआ नहीं है, बट मैं आपको बता दूं कि आपका जो न्यू बॉन्ड है उसका टैक्स, उसका इंटरेस्ट कितना है, इंटरेस्ट है 10%, टैक्स रेट कितना है 30%, तो 7% पोस्ट टैक्स डिस्काउंटिंग फैक्टर आ गया। पोस्ट टैक्स या तो डिस्काउंटिंग फैक्टर डायरेक्टली दिया होगा, नहीं दिया है तो ऐसे आप कैलकुलेट कर सकते हैं। So present value annuity factor for 7% for how many years, अरे वो तो लिखो 6 years will be, so 1 divided by 1.07, 1 2 3 4 5 6 and GT ये अपने को मिल जाता है 4.767। We will get the final answer 4.5 into 4.767 which is equal to 21.4515 A. समझ गए एवरीबॉडी? सो ये मेरा और एक इंपॉर्टेंट चीज आ गया है रिकरिंग कैश इनफ्लो। तो एक रिकरिंग कैश इनफ्लो हो गया, एक वन टाइम कैश आउटफ्लो हो गया। सो इधर टिक मार दो भाई जो जो हो गया। सो रिकरिंग कैश इनफ्लो भी हो गया। अब ले लेते हैं एक रिकरिंग कैश आउटफ्लो। तो चलो आओ let's start with recurring cash outflow. Sorry पहले अपन लोग ये ले लेते हैं, वन टाइम कैश इनफ्लो ले लेते हैं। अभी कैश इनफ्लो ही चल रहा है तो वन टाइम कैश इनफ्लो ले लेते हैं, ये तो बहुत ही सिंपल है। बोलो एनी आइडिया क्या आएगा यहाँ पे? वन टाइम कैश इनफ्लो। अब ध्यान से क्वेश्चन को थोड़ा देखना, देखो क्वेश्चन को अगर आप लोग ध्यान से देखोगे ना, मैंने समरी बनाया है क्वेश्चन का। देखो ये जो कॉल प्रीमियम वाला था ये हो गया, इंटरेस्ट का जो सेविंग्स था वो हो गया, ये देखो ये वाला पार्ट हो गया, ये वाला हो गया, इंटरेस्ट का सेविंग हो गया, इश्यू कॉस्ट वाला भी जो टैक्स का बेनिफिट मिल रहा है वो भी हो गया। अब क्या बचा है मेरा? अब बचा है मेरा फ्लोटेशन कॉस्ट। गाइस आपको मैं बता दूं, ये जो ओल्ड बॉन्ड का फ्लोटेशन कॉस्ट था ना, ये मेरा था 9 million. Over a period of 6 years मैं इसको अमोर्टाइज करने वाला था। अब गवर्नमेंट बोलता है जब ओल्ड बॉन्ड्स ही नहीं रहा तो इसको आप over a period of 6 years क्यों करोगे, इसको आप ऑन द स्पॉट इसका टैक्स बेनिफिट ले लो। भाई फ्लोटेशन कॉस्ट का अभी तुम लोग ने बताया ना, इशू कॉस्ट, फ्लोटेशन कॉस्ट, इसका तो over a period of 6 years जो टाइम टू मैच्योरिटी है उसमें जाएगा। But because now my old bonds are retiring, old bonds ही खत्म कर रहा हूं मैं, तो वो जो अनअमोर्टाइज्ड पोर्शन है उसका tax benefit on the spot मैं ले लूंगा। And that is what I will write here. One time cash flow किसका? Unamortized issue cost.
of old bonds, of old bonds, उसका टैक्स बेनिफिट इमीडिएट बेसिस पे मिल जाएगा। Tax benefit on immediate basis. समझे क्या तुम लोग लॉजिकली गाइस? भाई ये 9 मिलियन जो मुझे मिलने वाला था, हेलो, ये जो मेरा 9 मिलियन मेरे को मिलने वाला था, ये तो मेरे को कब मिलता? आज से कितने सालों बाद मिलता। आज का आज ही ये आप लोगों को मिल जाएगा इनटू पॉइंट थ्री, तो ये मिल गया 2.7 million. Because it is one time, तो पीवीएएफ करने का जरूरत नहीं, ये तो ऑन द स्पॉट टैक्स सीधा मैं पीएनएल में डेबिट कर दूंगा 9 million, on the spot tax benefit मिल गया, मजे। सो मेरा वन टाइम कैश इनफ्लो भी हो गया, रिकरिंग कैश इनफ्लो हो गया, वन टाइम कैश आउटफ्लो हो गया। अब क्या बचता है मेरा खाली recurring cash, recurring cash outflow. अब, अब इसको भी देख लेते हैं, ये रिकरिंग कैश आउटफ्लो को भी जो कनेक्टेड है मेरे वन टाइम कैश इनफ्लो के साथ। अब सुनना ध्यान से, मेरा अगर ओल्ड बॉन्ड ही होता तो मैं कहना ही से ये 9 मिलियन को 9 इयर्स में, पीरियड ऑफ अभी टाइम टू मैच्योरिटी, सॉरी 6 इयर्स बाकी है ना कुछ, टाइम टू मैच्योरिटी देखो कितना बाकी है बेटा, टाइम टू मैच्योरिटी बाकी है 6 इयर्स, 6 ईयर बॉन्ड्स, ठीक है, 6 इयर्स रिमेनिंग, ये देखो इधर दिखा 6 इयर्स रिमेनिंग। तो अगर मेरा 6 इयर्स रिमेनिंग है तो मैं क्या करता, 9 डिवाइड बाय 6, 1.5 मिलियन हर बार डेबिट करता पीएनएल में और उसका टैक्स बेनिफिट ले लेता। अब वो नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने एक साथ ले लिया है, अब वो नहीं मिलेगा तो it kind of becomes my opportunity cost, वो हो जाएगा मेरा रिकरिंग कैश आउटफ्लो, जो अदरवाइज मेरा इनफ्लो बन सकता था। ये थोड़ा एक ट्रिकी लगता है बच्चे लोग को, बाकी तो आई थिंक आप लोग पूरी तरह से क्लियर हो गए हैं, ठीक है ना। ये एक लास्ट चीज है, ध्यान से समझना भाई। अगर मेरा वन टाइम कैश इनफ्लो 9 मिलियन का मुझे इधर बेनिफिट मिला है तो एक बेनिफिट जा भी रहा है, इसी का कुछ टैक्स बेनिफिट भी तो मेरे को मिलने वाला था, अब वो नहीं मिलेगा। So it is like a cost. So मैं भी बोलूंगा बॉस 9 मिलियन डिवाइड बाय 6 इयर्स जो अभी मेरा बाकी था, इसका, इसको बोलेंगे अपन लोग loss of tax benefit on old unamortized bonds, on old bonds, उसका अनअमोर्टाइज्ड कॉस्ट, उसका अनअमोर्टाइज्ड कॉस्ट। Are we understanding guys? So 9 divide by 6 जब मैं करता हूं तो ये आ जाता है 1.5 मिलियन। ये कितना आ जाता है? 1.5 मिलियन। ये टैक्स बेनिफिट अब मुझे नहीं मिलेगा। सो, ये मेरे लिए एक कैश आउटफ्लो है बट रिकरिंग है। आरईसी मतलब रिकरिंग, हाँ?
रिकरिंग, हाँ, तो over a period of, correct. तो यहाँ पे अपन लोग देख लेते हैं प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर कितना है, 4.767। Present value annuity factor for 6 years 7%, 4.767 into 4.767। ए समझ गुडू एवरीबॉडी। सो 1.5 into 4.767 मैं करता हूं, ये आ जाता है 7.155। सो 7.1505 आया। बट एक चीज ध्यान में रखना बेटा, अपन लोग बात कर रहे हैं यहां पे ये टैक्स बेनिफिट की, तो ये जो 1.5 मिलियन आया है ये तो अनअमोर्टाइज्ड अमाउंट है, इसका टैक्स बेनिफिट निकालना पड़ेगा ना। सो मल्टीप्लाई बाय 30% करेंगे। सो ये अगर अपन लोग 30% से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है, 7.1505 into 0.3 which is 2.14515। ये नेट फायदा हुआ है। अरे सर सर नहीं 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 समझा, नहीं समझा, कंफ्यूज हो गए, कोई बात नहीं, ऐसे आ जाओ, ऐसे आ जाओ, ऐसे आ जाओ। देखो भाई, अनअमोर्टाइज्ड अमाउंट था 9 मिलियन, जो over a period of 6 years मेरे को 1.5 मिलियन करके मिलते जाने वाला था हर साल 1.5, अब नहीं मिलेगा। अगर मिलता तो मुझे कुछ बेनिफिट होता, अब नहीं मिलेगा तो क्या लॉस हो रहा है उस टैक्स बेनिफिट का कि भाई ये जो मैं 1.5 मिलियन जैसे ही मैं मेरे पीएनएल अकाउंट में डेबिट करता, जैसे ही मैं मेरे पीएनएल अकाउंट में डेबिट करता तो क्या होता, 30% का टैक्स बेनिफिट हो जाता। क्या हो जाता, 30% का टैक्स बेनिफिट हो जाता। तो 1.5 इंटू 0.3, तो मेरे को यहाँ पे 0.45 मिलियन का टैक्स बेनिफिट हो गया, मल्टीप्लाई बाय वही 4.767 रे बाबा, present value annuity factor 7% 6 years, देखो कितना आता है ये। सो 0.45 into 4.767 and this is also equal to 2.14515। अरे यार ये लिखो या ये लिखो, एक ही बात है ना। मेन बेनिफिट क्या, लॉस हो गया टैक्स का, बट उसका एक, एक साथ बेनिफिट इधर मिल गया, तो 2.7 एक साथ बेनिफिट मिल गया, बट 2.14515 जो over a period of time with present value मिलने वाला था वो नहीं मिलेगा। नेट मुझे क्या फायदा हुआ, देखो भाई ये अनअमोर्टाइज्ड इशू एक्सपेंस का फायदा तो मिलने ही वाला था, ऐसा नहीं ये तो मिलने वाला था, बट अब क्या हुआ, एक्सेलरेटेड फायदा होने की वजह से मुझे टैक्स में अप्रोक्सीमेटली 0.6 मिलियन का फायदा हो गया। That's the whole concept. अब अपने पास recurring inflow, recurring outflow, one time inflow, one time outflow चारों आ चुके हैं। अब इवेल्युएट करते हैं। ये देखो मैंने आप लोगों के लिए ये पूरा का पूरा सिस्टम रेडी रखा है, चलो आओ इवेल्युएट करते हैं। अब इधर देखो क्या है, रिकरिंग कैश आउटफ्लो कितना है, 2.14515, 2.14515, आउटफ्लो है तो माइनस में लिखूंगा, आउटफ्लो है तो माइनस में लिखूंगा, ओके। उसके बाद वन टाइम कैश इनफ्लो कितना है, 2.75, तो वन टाइम कैश इनफ्लो प्लस 2.7।
ओके, उसके बाद में क्या है, recurring cash inflow 21.4515, recurring cash inflow 21.4515 and finally one time cash outflow भी अपने पास आ चुका है एंड दैट इज 14.4 मिलियन, 14.4 मिलियन। अब करो कैलकुलेट, 21.4515 प्लस 2.7 माइनस 2.14515 माइनस 14.4, फाइनली आंसर आता है आपके लिए 7.61 मिलियन। आओ देखते हैं आईसीएआई के बुक में इसका जवाब क्या है। जी हाँ, ये रहा 7.60। अगर मैं इसको राउंडिंग ऑफ का थोड़ा बहुत डिफरेंस है, बाकी मेरा भी आ रहा 7.60513। तो चलो इसको अपन 60 ही रखते हैं as per ICAI. And here is my final answer. इसी के साथ BOND REFUNDING का इकलौता क्वेश्चन जो आईसीएआई के मॉड्यूल में है आप लोगों के लिए पूरा कंप्लीट कर दिया है विद लॉजिक्स। अब इस लॉजिक का आप लोगों के पास एक फॉर्मेट आ जाए तो आप लोगों को कितना अच्छा लगेगा ना। आओ, ये रहा, ये रहा वो बेनिफिट आप लोगों के पास अगर मैजिक बुक है तो। तो वन टाइम कैश इनफ्लो कभी आपको फाइंड करना है तो क्या होगा, यहाँ पे सारी चीजें दी हुई है। वन टाइम कैश आउटफ्लो अगर होगा तो क्या होगा, तो देखो एक तो होता है कॉल प्रीमियम, एक होता है न्यू बॉन्ड फ्लोटेशन कॉस्ट, और एक क्वेश्चन है हाई, एकदम हाई लेवल का, उसमें ओवरलैपिंग इंटरेस्ट भी है, वो भी इधर आ गया। सो आपका फॉर्मेट बस आपको फॉलो करना है। वन टाइम कैश, देखो फॉर्मेट क्या है, one time cash outflow, one time cash inflow, recurring cash inflow, recurring cash outflow. One time cash outflow में कॉल प्रीमियम एक साथ देना पड़ेगा, न्यू बॉन्ड फ्लोटेशन कॉस्ट एक साथ गया मेरा, ठीक है, बराबर है, ओके। फिर एनुअल कैश इनफ्लो, तो अभी अगर मैं एनुअल कैश इनफ्लो की बात करता हूं तो कहना इसे मेरा सेविंग ऑफ इंटरेस्ट हुआ, पहले बारह टका था अब दस टका हो गया। Tax benefit on flotation cost of new bond, यहाँ पे ये जो फ्लोटेशन कॉस्ट है ना, इसका tax benefit over a period of years मिलेगा, वो मैंने इधर लिख लिया। फिर मेरा आउटफ्लो, आउटफ्लो क्या हुआ, <clears throat> sorry, outflow, one time cash outflow क्या हुआ, किधर गया, ये रहा, हाँ, वन टाइम कैश आउटफ्लो क्या हुआ मेरा, call premium and overlapping interest. फिर एक मेरा वन टाइम कैश इनफ्लो क्या हो गया भाई, मेरा जो ओल्ड बॉन्ड का अमोर्टाइज्ड अमाउंट था, भाई मेरा जो ओल्ड बॉन्ड का अमोर्टाइज्ड अमाउंट था ना, अनअमोर्टाइज्ड अमाउंट ओल्ड बॉन्ड का, वो एक साथ मुझे उसका बेनिफिट मिल गया, saving tax on immediate redemption. जो भी नौ मिलियन बाकी था ऑन द स्पॉट पूरा का पूरा मेरे को टैक्स बेनिफिट उसका मिल जाएगा। नौ मिलियन जो बाकी था पूरा का पूरा उसका टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा।
समझे? एंड देन अगर मैं जैसे ये 9 मिलियन लेता हूं उसका एक वन टाइम, उसका एक रिकरिंग कैश आउटफ्लो आ जाता है, लॉस ऑफ टैक्स बेनिफिट। कि भाई जो भी वो 9 मिलियन था divide by number of years into tax rate, इतना मेरा एवरी ईयर जो मुझे बेनिफिट मिलने वाला था अब नहीं मिलेगा, लॉस ऑफ टैक्स बेनिफिट। ये सबको मैं जब इवेल्युएट करता हूं तो आ जाता है मेरा evaluation of bond refunding. And यही सम अभी अपन लोग ने किया है, इसका नोट्स आप लोगों को Telegram चैनल पे कर दूंगा। कैसा लगा आप लोगों को ये प्लीज बताओ। बहुत हाई फाई कॉन्सेप्ट है, काफी लोग ऑप्शन में छोड़ देते हैं, बट अगर आ गया 8-10 मार्क के लिए तो क्यों इतना अच्छा अपने को छोड़ने का, आप ही बताओ, सही बोल रहा हूं ना? सो बस ये नोट्स, मेरे मैजिक बुक के नोट्स, और आप लोगों के पास आपका, अ, यस, आप लोगों के पास आप लोगों का मॉड्यूल का क्वेश्चन एंड वो सब तो है ही। चलो भाई, time for me to say hasta la vista. कैसा लगा session do let me know. And अभी इधर तक एंड तक देखा है तो प्लीज आप लोग ने लाइक कर दिया होगा, सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन के साथ, because lot of finance concepts are coming your way which will make your life very interesting even beyond your curriculum as well. Hasta la vista, keep smiling, thank you so much.